महाराष्ट्र Mumbai में चुनावी दौर शुरू हो चुकी है। अगर देखा जाए तो महानगर पालिका की चुनाव बहुत जल्द होने वाली है। सभी पार्टी के कैंडिडेट अपने अपने वार्ड में काम करना शुरू कर दिए हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो Mumbai कुर्ला विधानसभा की और कुर्ला विभाग की तो यहाँ पे काम होना काफी जरूरी है। हम अभी मौजूद हैं Mumbai के कुर्ला विभाग में और हमारे साथ महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के ऐसे कर्मठ नेता है जो काफी चर्चा में रह चुके हैं। उनके काम की बात की जाए, उनके नाम की अगर बात की जाए तो काफी लोग उन्हें जानते हैं, पहचानते हैं उनके काम की वजह से, और महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के तरफ से ये कर्मठ नेता यहाँ से माने जाते हैं। तो आइए हम चलते हैं, आज नितिन जी से बात करेंगे, क्या उनका दौर रहा है, कितने साल से यहाँ पे पार्टी में जुड़े हुए हैं और इस कुर्ला विभाग में कितने सालों से हैं, महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना में कब से ज्वाइन हुए, क्या क्या किया काम उन्होंने, कैसे काम किया और लोगों की क्या यहाँ पे समस्या है, ये सब चीजें, ये सब बातें उनसे जानेंगे, ये सब जो यहाँ की समस्या है वो जानने की कोशिश करेंगे। सर, CEN NEWS चैनल में आपका स्वागत है।
शुक्रिया, नमस्कार।
मैं आपसे जानना चाहूंगा कि आप इस कुर्ला विभाग के काफी जाने माने लीडर हैं और महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना में आप हैं, तो क्या कहेंगे, कितने साल से आप महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना से जुड़े हुए हैं?
मैं पिछले सात साल से सक्रिय कार्यकर्ता करके महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना में आज काम कर रहा हूँ। राज साहब के आशीर्वाद से, जो राज साहब हमेशा हमें एक ही हमें बोला है कि विकास विकास करो और जो स्पर्धा होनी चाहिए वो काम की स्पर्धा होनी चाहिए। फिलहाल जो नासिक का जो विकास किया है राज साहब ने, उसी धरती पे मैं ये चाहता हूँ कि हमारे 150 वार्ड में मैं उसी तरह से विकास करूँ जो राज साहब ने नासिक में किया है। मैं पिछले 40 साल से यहाँ पे रह रहा हूँ और ये 10 साल में कांग्रेस के जो मियाँ बीवी नगर सेवक रह चुके, उन्होंने ये पूरे एक सौ इक्यावन वार्ड को इतना गंदगी से भर दिया है। उनको आज तक ये मालूम नहीं पड़ा कि लोगों की समस्या क्या है, नगर सेवक का काम क्या होता है। पिछले 10 साल में यहाँ के नाले जो गंदगी से भरे हुए हैं, ड्रेनेज बह रहे हैं, रास्ते जिसमें इतने खड्डे हैं कि आज तक रास्तों में हम चल रहे हैं कि खड्डों में हम चल रहे हैं, वो हम लोग को समझ में नहीं आता। यहाँ की जो डेवलपमेंट है, डेवलपमेंट एक जगह पे है, यहाँ पे जो पानी की व्यवस्था जो है, पानी में रोज कम से कम जो गरीब जनता है, आम जनता है, वहाँ पे उनको एक एक घंटा पानी, एक तो मुश्किल से दो घंटा पानी आता है, वो दो घंटा पानी आता है और उसमें एक घंटा पानी जो है वो इस तरह से छोड़ना पड़ता है, वेस्ट करना पड़ता है, क्योंकि उसमें कीड़ों मकोड़े होते हैं, काला पानी आ जाता है।
सबसे बड़ी बात, अब अगर मैं विस्तार में अगर आपको मैं बताऊं, पिछले 10 साल में एक बार कांग्रेस की तरफ से गौतम सावले और महिला की तरफ से उनकी बीवी वंदना सावले 10 साल से कांग्रेस की तरफ से इलेक्शन में चुन के आने के बाद उन्होंने महिलाओं के लिए आज तक एक सिंगल शौचालय तक नहीं बनाया। आज यहाँ पे 80% जो हमारा जो वार्ड है वो झोपड़पट्टी में लोग रहते हैं जो काफ़ी गरीब है, महिलाओं के लिए एक शौचालय नहीं है। आज भी रोड पे बच्चे और महिलाएं यहाँ पे बैठती हमें शर्म आती है कि हम 21वें शतक में आज जा रहे हैं, हम लोग स्मार्ट सिटी के नाम पे जो बड़े-बड़े स्वच्छ अभियान की बातें करती है और यहाँ पे एक शौचालय नहीं। मुझे शर्म आती है कि ये महिला नगर सेवक होने के बावजूद भी आज तक उनको ये इतना मालूम नहीं पड़ा कि हम लोग क्या करना चाहिए। दूसरी ओर पे यहाँ पे आज तक कोई जो भी डेवलपमेंट हो रहा है, ये जो पानी के जो मसले होते हैं, लोगों को पानी पीने के लिए नहीं है, लेकिन दूसरे जगह पे बिल्डरों को 24 घंटा आज बड़े-बड़े टावर बन रहे हैं। हम विकास के खिलाफ नहीं है, लेकिन यहाँ पे पानी उनको दिया जाता है। ये कौन सी राजनीति है? आज पालिका के कोई भी अधिकारी यहाँ पे काम करने के लिए तैयार नहीं है।
क्या कहेंगे कि जो नगर सेवक के, अ, अगर देखा जाए तो कांग्रेस पार्टी के नगर सेवक और नगर सेविका 10 साल से यहाँ पे राज कर रहे हैं, तो आपका कहना है कि यहाँ पे विकास भरा काम उनके तरफ से नहीं किया गया, उनके पार्टी के माध्यम से नहीं किया है। महिलाओं की जो बाथरूम की समस्या है वो इसी तरह बनी पड़ी है। क्या कहेंगे जिस तरह नासिक में महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना की तरफ से विकास किया गया है, क्या Mumbai में भी इसी तरह के विकास देखे जा सकते हैं?
जरूर देखे जा सकते हैं, लोगों को उभर के आना चाहिए, एक मौका हम लोगों को देना चाहिए, क्योंकि मनसे की तरफ से राज साहब का एक सपना है महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना, नाम में ही कुछ महाराष्ट्र को इस तरह से लोगों को कुछ हम लोग को देना है, ताकि ये आज तक 25 साल में शिवसेना और बीजेपी की यहाँ पे एक जगह पे युति है, दोनों ने मिलके सिर्फ लोगों को सिवाय, सिवाय एक दूसरे को आरोप प्रत्यारोप करते हुए लोगों की समस्या का निवारण तो किया नहीं है। मैं मेरी तरफ से यही कहना चाहता हूं कि मैं आज एक सामान्य यहाँ से मैं जब एज अ पदाधिकारी, जब मैं कार्यकर्ता करके और पदाधिकारी करके जब लोगों के बीच में जाके लोगों के काम कर सकता हूँ, तो नगर सेवक को कितने करने चाहिए। मैं आपको अच्छे अच्छे छोटे छोटे एग्जाम्पल दे सकता हूँ। जैसे हमारे यहाँ पे सुमन नगर का जो रास्ता था, जो ये हाईवे पे लग के जो बड़ा सबसे जो सब जगह पे जाके वो मिलता है, वो रास्ता कम से कम उसके लिए 10 करोड़ रुपए का जो सैंक्शन किया था पीडब्ल्यूडी, एमएसआरडीए, उन सभी लोगों के साथ जाके मैंने पेपर वर्क करके वो रास्ता जब हम एज अ कार्यकर्ता करके अगर हम बना सकते हैं, तो मुझे ये समझ में नहीं आता कि नगर सेवक ने पिछले 10 साल में किया क्या। लोगों को सिवाय तकलीफ, दुख भरी जिंदगी, पानी की दिक्कत, ड्रेनेज की दिक्कत और ऊपर से महिला सुरक्षित नहीं है। आज महिला अगर शौचालय में जाती है तो डर के मारे वो रिटर्न आ जाती है, क्योंकि उनको ये खौफनाक जिंदगी ना तो आज यहाँ पे महिलाओं को पुलिस वालों से उतना सपोर्ट मिलता है, क्योंकि नगर सेवक का काम सिर्फ ऐसा नहीं होता कि रास्ते बनाओ, लेकिन समाज को सुधारने के लिए पुलिसों का भी साथ में मिलना। और जैसे मैं और आपको बताऊं कि जैसे बीएमसी की जो स्कूल है, वहां पे आप अगर आप देखोगे कि स्कूल के जो बाथरूम है, वहां पे जो शौचालय है वो भी टूटे हुए हैं। एक जगह पे इन लोग एक स्कूल के लिए तीन तीन करोड़ फंड पास किए ऐसे बोलते हैं, दूसरी जगह पे वो पैसा जाता कहाँ पे? ये पैसे का भ्रष्टाचार है। छोटे छोटे चीज़ों में, हर चीज़ में यहाँ पे भ्रष्टाचार है। और मैं अगर मेरी तरफ से, मेरे पार्टी की तरफ से अगर मैं काम करने की जो मैंने आपको बातें की, जैसे पानी की समस्या के लिए रेगुलर बीएमसी से महानगर पालिका के साथ में जाके उनके साथ हमेशा जहाँ जहाँ पानी की तकलीफ है वहाँ पे मैंने सॉल्यूशन निकालने की कोशिश की है। सुबह सात बजे से लेके जो शौचालय में जहाँ पे कोई आदमी, कोई औरत वहाँ पे जा नहीं सकती क्योंकि टूटे हुए बर्तन, लाइट का ना होना, शौचालय के अंदर पानी न होना, ये समस्या के ऊपर जाके इमरजेंसी फंड लेके मैंने वो काम किया है।
क्या कहेंगे जो लोगों की जो तकलीफ है, अगर आपने अभी कहा स्कूल की तकलीफ है, बाथरूम की तकलीफ है, देखा जाए तो महिलाएं सुरक्षित नहीं यहाँ पे, तो अगर आपको जनता यहाँ पे अगर चुन कर देती है तो क्या-क्या ऐसा विकास भरा काम करने की कोशिश करेंगे आप?
यहाँ पे काम करने की तकलीफ नहीं है, काम करने का एक जज्बा होना चाहिए, दिल से काम करने का जज्बा होना चाहिए। अगर मुझे, मेरी पार्टी को, मनसे को अगर यहाँ से चुन के देते तो मैं पहले दिन से मैं विकास की धारा शुरू करते हुए पहले जो गटर के अंदर जो लाइन गई है, पानी की लाइन जो है वो गटर के अंदर है, पहला मेरा एक रहेगा, मूलभूत आदमी की ज़रूरत होती है वो पानी, वो पानी ही की लाइन गटर में से पहले मैं उसको परिवर्तन करने की कोशिश करूंगा। मैं वो गटर में से जो लाइन है उसको हटा के अच्छे सेफली जहाँ पे पानी अच्छा मिले वो करूंगा। दूसरी बात, जो शौचालय है, हर घर घर में शौचालय होना चाहिए। अगर शौचालय की जगह यहाँ पे बिल्डर लोगों ने हड़प की हुई है, मैं वो मेरा ये वचननामा है कि मैं मेरी पार्टी की तरफ से कि मैं हर घर में, खास करके महिलाओं के लिए, अगर घर में अगर नहीं बना सकते तो जहां जहां भी जगह है, मैं वो अगर जितना फंड पॉसिबल है उतना नहीं तो जहां से भी फंड, हम ऐसे भी नहीं, जरूरी नहीं है कि फंड कैसे लाया जाए, फंड कहां से भी, वो वो जज्बा होना चाहिए। मैं किसी भी हाल में जितने से ज़्यादा से ज़्यादा शौचालय बनाने की कोशिश करूंगा। और साथ ही साथ में रोड जो यहाँ पे हर जगह पे खोदते हैं, कोई भी एक खड्डा करते किसी एक काम के लिए, मैं तब तक ये काम करने को नहीं दूंगा जब तक उनके पास वो लिखित तौर पे कहा जाएगा कि ये इतने दिन में काम होगा और इतने दिन में मैं ये रोड अच्छा साफ करके फिर से वैसा ही बनाऊंगा।
मैं आपसे जानना चाहूंगा कि आपने अभी कुछ समय पहले कहा कि आपने एक मोर्चा निकाला था रोड का डेवलपमेंट होने के लिए, जो रोड पे बड़े-बड़े खड्डे थे, क्या कहेंगे कितनी तकलीफ आपको इसमें सहनी पड़ी थी और क्या-क्या इसमें मोर्चा निकालना पड़ा था, किस तरह आपको करना पड़ा था?
नहीं, उसके लिए काफ़ी दिक्कत आई, लेकिन मुझे मुझे अच्छा लगता है जब कोई काम नहीं होता और जब हम जाके वो काम करते हैं तो उसकी जो खुशी होती है वो काफ़ी अच्छी होती है। पहले तो एक तो ये एक ये मेरा काम नहीं है, शुरुआत यहाँ से कि उनको पता नहीं है। जब मैं पीडब्ल्यूडी के पास जाता था, जब मैं बीएमसी के पास जाता था, वो बोलते थे ये हमारा काम नहीं। जब मैं पीडब्ल्यूडी के पास जाता था तो वो बोलते थे ये हमारा काम नहीं है। जब मैं एमएसआरडी के पास जाता था वो बोलते ये हमारा काम नहीं है। लेकिन जिसका काम था वो खुद जानने के बावजूद भी एक, एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप हो रहे थे, क्योंकि इसके पीछे की जो राजनीति थी वो सिर्फ फंड की थी। ये भ्रष्टाचार जो था बड़े पैमाने पे होने वाला था, लेकिन उसके बावजूद भी हर आदमी के पास मैं गया, उनके पास मैंने पहले तो हमारे मनसे पार्टी की तरफ से उनके पास पत्र व्यवहार किया। वो करने के बाद में मैंने उनको अल्टीमेटम दिया कि आने वाले 10 दिन के अंदर अगर आपने ये रोड का काम अगर चालू नहीं किया तो मेरी आपको सबको ये विनंती समझो या उसको धमकी समझो, ये रोड के ऊपर से जो ये खड्डे हैं उसी के ऊपर आपको आपका कार्यालय में बनाने के लिए मजबूर करूंगा और तब तक आपको यहाँ पे बैठना पड़ेगा जब तक आप इसको ये रोड को अच्छा नहीं करते।
ये बात तो सच है। कहीं महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना की तरफ से महाराष्ट्र के नासिक में काफी डेवलपमेंट हुआ है। लोग वहां पे देखने के लिए जा रहे हैं, Mumbai के लोग वहां पे देखने के लिए जा रहे हैं कि किस तरह राज ठाकरे ने, राज ठाकरे की पार्टी की तरफ से, महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना की तरफ से किस तरह वहां पे डेवलपमेंट किया गया है, वहां के जो महापौर है किस तरह उन्होंने काम किया है। लेकिन अगर बात करें हम Mumbai की कुर्ला की, तो यहाँ पर डेवलप होना काफी जरूरी है। और हम नितिन जी से जानेंगे कि कुर्ला विभाग में अगर देखा जाए तो यहाँ पे बच्चों के लिए गार्डन की समस्या काफी बनी पड़ी रहती है। क्या कहेंगे इस मसले पे, आपकी क्या राय है और बच्चों के लिए गार्डन की क्या कहेंगे इस पे आप?
यहाँ पे बच्चों को खेलने के लिए गार्डन नाम की चीज कोई है ही नहीं। पिछले 10 साल में कांग्रेस के मियाँ भी नगर सेवकों ने बच्चों को ना तो खेलने के लिए गार्डन दिया, ना तो सीनियर सिटीजन के लिए टहलने के लिए कोई जगह दी। आज तक यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे हरित Mumbai के नारे दिए जाते हैं, लेकिन हर हरे भरे जो पेड़ है उनको काटा जाता है, उनको इंजेक्शन दिया जाता है। मेरे ख्याल से हम विकास के खिलाफ नहीं है, लेकिन आज गोदरेज ने कम से कम 1700 से 1800 पेड़ों का कत्ल किया हुआ है, उनको पॉइजन दिया हुआ है और इसके लिए आवाज उठाने वाला कोई नहीं है। मैंने लगातार बीएमसी में जाके उनके पास, इवन मैंने राज्यपाल के पास उसके ऊपर इंक्वायरी बिठाने के लिए कहा है। बीएमसी ना तो इसके ऊपर कोई कार्रवाई किया, हमारे जो नगर सेवक है ना तो उन्होंने उसके बीच में जाके कोई पहल की कि ये ऐसा नहीं होना चाहिए। और अगर मुझे ये मौका मिलता है तो मैं बच्चों के लिए खेलने के लिए अच्छा मैदान, जो हमारे पास जो मैदान है, एक में वह जो मैदान है यहाँ पे जो डॉक्टर बाब जो भारत रत्न कामराज जी है उनके नाम पे ये जो मैदान बड़ा हुआ है, वहाँ पे पानी की समस्या इतनी है कि जब प्लेयर्स, जब एक अच्छा, जब यहाँ पे अच्छे अच्छे प्लेयर्स बन सकते। पहले हमारे चेंबूर में अभी कुरुविला नाम का जो India टीम के लिए खेलता था, वैसे ही प्लेयर आज भी हमारे कॉलोनी में अच्छे अच्छे हैं, लेकिन उनको खेलने के लिए जो मैदान है उसमें आज तक एक पानी का नल का कनेक्शन नहीं दिया हुआ है। आज यंग जनरेशन कितनी दस साल से कोशिश कर रहे कि वहां पे पानी का एक मिलना होना चाहिए, लेकिन वो भी नहीं है।
नितिन जी, मैं मैं जानूंगा कि CEN NEWS की टीम ने अभी कुछ ही दिन पहले यहाँ पे विजिट की थी और उसी जिस ग्राउंड की आप बात कर रहे हैं उसी ग्राउंड में एक बड़े विशाल पेड़ को इंजेक्शन दिया गया था, जिस पेड़ की हत्या की गई थी। क्या कहेंगे इस मसले पे, आपकी क्या राय है?
ये ये जो पेड़ काटा हुआ है ये क्या नगर सेवक को दिखता नहीं है? लेकिन नगर सेवक इसमें पैसे खा लेते हैं, ये बिल्डर की, नगर सेवक की, और मेरा ये खुलेआम आरोप है इसमें बीएमसी पूरी तरह से इन्वॉल्व है। बिना आज मैंने लगातार मेरी ये अपील हो चुकी है कि मैंने आरटीआई के माध्यम से Mumbai में ये ला हर पाँच साल के बाद पेड़ों का सर्वेक्षण होता है। आज 2007 के बाद Mumbai में पेड़ों का सर्वेक्षण हुआ नहीं है। बीएमसी को आज तक मालूम नहीं है कि एक सौ इक्यावन वार्ड में कितने पेड़ हैं और कितने पेड़ काटे गए हैं। जब उनके पास कितने पेड़ है उसका ही डाटा अवेलेबल नहीं है तो वो ये बता ही नहीं सकते कि कितने के पेड़ काटे हुए। मैंने, मेरे पास वो फोटो है, मेरे पास वो क्लिप है किस तरह से उनको इंजेक्शन दिया जाता है और सूखने के बाद उसको काटा जाता है। बीएमसी वाले आंखें बंद करके पाकिट लेने में मशलूक है और हमारे नगर सेवक यहाँ से आके बस यहाँ से राउंड मारेंगे, एक रात को राउंड मारेंगे। उनको आज तक डेवलपमेंट क्या होती है, रास्ते कैसे अच्छे होते हैं, मैदान किस तरह से यंग जनरेशन को देना चाहिए, कैसे यहाँ से नए नए नौजवान क्रिकेट खेलने वाले, फुटबॉल खेलने वाले किस तरह से बने। सीनियर सिटीजन आज सेफ नहीं है। मेरी ये मैं मेरा ये जाहिर आरोप है कि यहाँ के सीनियर सिटीजन जब मॉर्निंग वॉक के लिए निकलते हैं या कोई महिला जब निकलती है तो चेन स्नैचिंग जैसे हमेशा यहाँ पे जो होते हैं किस्से, उसके लिए जो जनता जो है वो भयभीत हो चुकी है। नगर सेवक का वो भी काम है कि पुलिस के ऊपर उनको जागरूकता होनी चाहिए, पुलिस यहाँ पे गश्त लगनी चाहिए, नगर सेवक के माध्यम से वो भी उसमें वो फेल जा चुके हैं।
ये बात तो सच है कि कहीं ना कहीं अगर ये देखा जाए तो वार्ड नंबर 154 काफी जनसंख्या वाला इलाका है, बुजुर्ग, महिला, जेंट्स हर कोई रहता है। लेकिन अगर यहाँ के डेवलपमेंट की बात की जाए तो यहाँ पे डेवलपमेंट होना काफी जरूरी है। बच्चों की गार्डन की बात की जाए तो यहाँ पे गार्डन तो है लेकिन वहाँ पे कोई सफाई नहीं है, वहाँ पे कोई गार्डन में पेड़ पौधे नहीं है, जो पुराने पेड़ पौधे हैं उसे भी काटा जा रहा है इंजेक्शन देकर। लेकिन अगर महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना की तरफ से नितिन जी मुहिम चला रहे हैं और यहाँ पे अगर कैंडिडेट बन के चुनकर आते हैं, लोग इन्हें अगर चुनकर देते हैं तो यहाँ पे काफी विकास भरा काम देखा जा सकता है। कैमरामैन आनंद के साथ Raj Pandey, CN news Mumbai.